आइए हल करते हैं गति व दूरियों का मापन इस अध्याय का अभ्यास। Let us solve motion and measurement of distances its exercise. प्रश्न है, निम्नलिखित को लंबाई के बढ़ते परिमाणों में व्यक्त कीजिए। Arrange the following lengths in their increasing magnitude. 1 metre, 1 centimetre, 1 kilometre and 1 millimetre. प्यारे बच्चों, हम जानते हैं एक किलोमीटर बराबर है एक हज़ार मीटर, यानी एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होते हैं। इसका अर्थ है किलोमीटर बड़ा होता है। इसी तरह एक मीटर बराबर है सौ सेंटीमीटर, यानी एक मीटर के अंदर सौ सेंटीमीटर होते हैं, अर्थात सेंटीमीटर से बड़ा मीटर है। और एक सेंटीमीटर बराबर है दस मिलीमीटर, तो इसका अर्थ हुआ सेंटीमीटर मिलीमीटर से बड़ा है, तो सबसे छोटा हुआ मिलीमीटर। तो अरेंज करते हैं, सबसे पहले आएगा वन मिलीमीटर, उसके बाद आएगा वन सेंटीमीटर, ये मिलीमीटर से बड़ा है, इनसे भी बड़ा है वन मीटर, और इनमें सबसे बड़ा है वन किलोमीटर जो सबसे अंत में आएगा। तो हमने अरेंज कर दिया है लंबाई को बढ़ते परिमाणों में। हमारा अगला सवाल है, एक व्यक्ति की लंबाई एक दशमलव छः पाँच मीटर है, इसे सेंटीमीटर और मिलीमीटर में बदलें। The height of a person is 1.65 metre, express it into centimetre and millimetre. हम जानते हैं एक मीटर बराबर है सौ सेंटीमीटर, और ऐकिक नियम यानी यूनिट प्रॉपर्टी कहती है अगर हमें एक से ज़्यादा वस्तु का मान ज्ञात करना हो तो हम गुणा करते हैं। तो एक दशमलव छः पाँच मीटर बराबर है एक दशमलव छः पाँच गुणा सौ सेंटीमीटर। आप ऐसा भी कह सकते हैं कि हमने मीटर को हटाया और उसकी जगह सौ सेंटीमीटर लिख दिया, क्योंकि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। अब हम डेसिमल को भूलकर एक सौ पैंसठ को सौ से गुणा करेंगे। सबसे पहले पहले अंक शून्य से एक सौ पैंसठ को गुणा करेंगे, हमारे पास आएगा ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, क्योंकि शून्य से गुणा करने पर शून्य ही प्राप्त होता है। इसी तरह अगला अंक भी शून्य है और शून्य से हम फिर से एक सौ पैंसठ को गुणा करेंगे और फिर से हमारे पास शून्य शून्य और शून्य आया।
तीसरा अंक है एक। एक से गुणा करने पर हमारे पास प्राप्त हुआ 165 यानी एक सौ पैंसठ। अब गुणा की गई इन लाइनों को जोड़ लेते हैं और जोड़ने के बाद हमारे पास आता है 16,500। क्योंकि क्वेश्चन में 1.65 और 100 में दो अंकों से पहले डेसिमल लगा हुआ था तो आंसर में भी दो अंक छोड़कर डेसिमल लगेगा। तो हमारा उत्तर आया एक सौ पैंसठ पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो सेंटीमीटर यानी एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर। इसी तरह हमें पता है एक सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर होते हैं, तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर में होंगे एक सौ पैंसठ गुणा दस मिलीमीटर। या आप ये भी कह सकते हैं एक सौ पैंसठ के साथ लगा सेंटीमीटर हटाया और सेंटीमीटर की जगह हमने 10 मिलीमीटर लिख दिया। गुणा करने पर हमारे पास आता है 1650 मिलीमीटर। नेक्स्ट प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। राधा के घर तथा स्कूल के बीच की दूरी 3250 मीटर है। इस दूरी को किलोमीटर में व्यक्त कीजिए। The distance between Radha's home and her school is 3250 metre. Express this distance into kilometre. एक किलोमीटर में होते हैं 1000 मीटर, या आप ऐसे भी कह सकते हैं 1000 मीटर बराबर है एक किलोमीटर। ऐकिक के नियम के अनुसार अगर हमें एक मीटर का ज्ञात करना हो तो एक मीटर बराबर है एक बटा एक हजार किलोमीटर, यानी भाग हो जाता है। अब ज़्यादा मीटर के बारे में निकालना है, 3250 मीटर बराबर है तो गुणा होती है एक बटा एक हजार गुणा तीन हजार दो सौ पचास किलोमीटर। भाग देने पर हमारे पास प्राप्त होता है तीन दशमलव दो पाँच शून्य किलोमीटर। या आप ऐसे भी कह सकते हैं कि भाग में तीन शून्य थी तो दशमलव तीन अंक पहले लगा। नेक्स्ट है, स्वेटर बुनते समय सिलाई की लंबाई के एक सिरे का पाठ्यांक तीन दशमलव शून्य सेंटीमीटर है और दूसरे सिरे का पाठ्यांक तैंतीस दशमलव एक सेंटीमीटर है, तो सिलाई की लंबाई कितनी है? While measuring the length of a knitting needle, the reading of the scale at one end is 3.0 centimeter and at the other end is 33.1 centimeter.
What is the length of needle? ये है हमारा स्केल और पहला पॉइंट 3.0 सेंटीमीटर पर, दूसरा पॉइंट हमने लगा दिया है 33.1 सेंटीमीटर पर। हमें ज्ञात करनी है दोनों के बीच की दूरी, डिस्टेंस। दो पॉइंट्स के बीच की दूरी ज्ञात करने के लिए हम उन्हें आपस में घटा देते हैं, माइनस कर देते हैं। तो 33.1 इसमें से 3.0 सब्ट्रैक्ट करेंगे, हमारे पास प्राप्त होता है 30.1। सिलाई की लंबाई है 30.1 सेंटीमीटर, 30.1 सेंटीमीटर। आइए जानते हैं किसी चलती हुई साइकिल के पहिए और चलते हुए छत के पंखे की गतियों में समानताएं तथा असमानताएं कौन-कौन सी हैं। What are the similarities and differences between the motion of a bicycle and a ceiling fan that has been switched on? तो बच्चों, आपने छत का पंखा यानी सीलिंग फैन तो देखा ही है। ये गोल गोल घूमता है यानी वर्तुल गति करता है सर्कुलर मोशन में। और जो साइकिल का पहिया है वो भी गोल गोल घूमता है, मतलब वो भी वर्तुल गति करता है, सर्कुलर मोशन करता है। परंतु जो हमारा पंखा है वो एक ही स्थान पर रहता है, जबकि साइकिल का पहिया अपना स्थान बदलता रहता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं, अगर साइकिल का पहिया सीधी सड़क पर चल रहा है तो रेक्टिलिनियर मोशन यानी सरल रेखीय गति करता है। तो साइकिल का पहिया दो प्रकार की गतियां करता है, सरल रेखीय गति और वर्तुल गति, rectilinear motion and circular motion. जबकि छत का पंखा सिर्फ वर्तुल गति करता है, सर्कुलर मोशन। बच्चों जरा ध्यान रखना, साइकिल के पहिए की गति वर्तुल होती है, जबकि चलती हुई साइकिल का पहिया वर्तुल व सरल रेखीय दोनों गति करता है। The motion of cycle wheel और tyre is circular, whereas moving cycle tyre has circular and rectilinear motion.